Welcome दोस्तों टू न्यू वीडियो। दोस्तों मेरे दोनों साइड पे दो नाइट विजन ग्लास आप लोग देख सकते हो। इन दोनों का आज हम लोग कंपैरिजन करेंगे। मेरे इस साइड पे है Fastrack की तरफ से नाइट विजन ग्लास और मेरे इस साइड पे है ये Intellilens के तरफ से नाइट राइडर, ये भी एक नाइट विजन ग्लास है। सो दोनों को कंपेयर करेंगे आज, पॉइंट बाय पॉइंट जाएंगे। नाइट में राइडिंग के लिए कौन सा आपके लिए सही रहेगा आप डिसाइड कीजिए, मैं तो बस पॉइंट बताते जाऊंगा। दोस्तों जो फर्स्ट पॉइंट है वो है build quality and build quality में मुझे Fastrack जो है वो बेटर लगा। यहाँ पे थोड़ा मेटेलिक फिनिश भी ऊपर में दिया गया है जो कि इसमें देखने को नहीं मिलेगा। और इसका जो ग्लास है, ग्लास क्वालिटी मुझे Intellilens से बहुत ज़्यादा बेहतर लगा। एक्चुअली में दोनों ही मतलब फाइबर या फिर प्लास्टिक जो भी बोल लो आप लोग, दोनों ही सेम ही है। बट जब भी आप मतलब देखोगे ना, ये थोड़ा ग्लास ग्लास लगेगा, ये उतना ग्लास जैसा नहीं दिखेगा, ये थोड़ा प्लास्टिक ही मतलब दिखने से समझ में आता है, ये उतना समझ में नहीं आता है। इस पॉइंट में मुझे Fastrack ज़्यादा स्टैंडर्ड लगता है। एंड अगर Fastrack की तरफ मैं थोड़ा गौर से देखूँ ना, तो ये जो नाइट विजन ग्लास है ये मुझको थोड़ा प्रीमियम फील देता है, जो कि ये वाला ग्लास अच्छा तो है बट वो प्रीमियम फील नहीं दे पाता है जो Fastrack देता है। दोस्तों सेकंड पॉइंट है night vision and night vision में भी मुझे Fastrack बेटर लगता है। आ, ये पहन के मुझको उतना नहीं लगता है कि लाइट चारों तरफ मतलब उतना अच्छे से नहीं दिखता है, बट ये पहन के और अच्छे से दिखता है। मतलब नॉर्मल कंडीशन में जो दिखता है उससे बेटर दिखता है, उससे ब्राइट दिखता है इसको पहन के। दोस्तों पॉइंट्स तो डिस्कस कर रहे हैं, लेकिन वीडियो को एंड मत कीजिएगा क्योंकि लास्ट में ट्विस्ट भी आने वाला है। सो थर्ड पॉइंट की ओर चलते हैं। दोस्तों जो थर्ड पॉइंट है वो है हेडेक या फिर आइस में इरिटेशन। दोस्तों जब भी इन दोनों को पहन के आप रखोगे ना, आइस में इरिटेशन नहीं होगा, हेडेक नहीं होगा। मेरे साथ जैसा हुआ है मैं वैसा ही बता रहा हूँ, नहीं होगा। बट जब भी आप Intellilens का ये जो ग्लास है इसको उतारोगे, उसके बाद हो सकता है कि पहले के तीन चार दिन थोड़ा सा हेडेक हो या फिर थोड़ा सा आइस में इरिटेशन हो। जब तक आप इसको पहन के रखोगे तब तक हेडेक नहीं, कुछ नहीं, कुछ इरिटेशन नहीं, कुछ स्ट्रेन नहीं। बट जब भी मैं इसको ओपन किया, पहले के दो दिन मेरे साथ हुआ, मैं आपके लिए बढ़ा के बोल रहा हूँ तीन से चार दिन। सो हो सकता है तीन से चार दिन तक थोड़ा सा लगे इसको ओपन करने के बाद कि आइस में थोड़ा सा स्ट्रेन हो रहा है, हो सकता है, बट उसके बाद ये चला जाएगा, उसके बाद होगा नहीं। एंड Fastrack में पहले से ऐसा कुछ भी प्रॉब्लम नहीं है, कोई आपको स्ट्रेन या फिर मेरे साथ जो हुआ है वही बता रहा हूँ, कुछ भी स्ट्रेन वगैरह हेडेक कुछ नहीं, कुछ नहीं इसमें।
दोस्तों जो फोर्थ पॉइंट है वो है ये जो नाइट विजन ग्लास है ना, दोनों देख सकते हैं येलो है। सो ये थोड़ा सा आपके आसपास येलोइश कर देता है, देखने में थोड़ा सा अजीब तो पहले पहले लगता है बट येलोइश कर देता है। बट ये जो है ये Intellilens ये ज़्यादा येलो करता है एंड ये कम करता है। ये भी येलो करता है, मतलब जो Fastrack का है वो भी थोड़ा येलोइश कर देता है चारों तरफ, बट वो थोड़ा नेचुरल लगता है, ये मतलब उतना नेचुरल नहीं लगता है। सो, देखने में अगर बात करूँ तो फिर मतलब ये बेटर लगता है। सो, ये पहन के ये अगर मैं हंड्रेड येलो पकड़ूँ ना तो उसके कंपैरिजन में मान लीजिए ये फिफ्टी येलो है, मतलब उसका आधा, मतलब उतना ही पकड़ लो। सो येलोइश तो होता है लेकिन उतना नहीं, उतना अजीब नहीं लगता है, ज़्यादा नेचुरल लगता है Fastrack में। अभी बात करेंगे फाइनल पॉइंट के बारे में। दोस्तों एक टाइम ऐसा था कि हम लोग नाइट विजन जो ग्लास ले हैं वो लेते थे इस रीज़न से ताकि नाइट में अच्छा सा विजन मिले हम लोगों को, आसपास देख सकते हैं और अच्छी तरीके से, ताकि अच्छी तरीके से सावधानी से ड्राइव कर सकते हैं। लेकिन आज के दिन में नाइट विजन ग्लास का जो मेन रीज़न पहनने का होता है, सामने की तरफ से जो मतलब गाड़ियाँ आती है हाई बीम में, आ, ट्रक को तो मैंने देखा है कभी भी कम नहीं करता है, पिकअप वैन को भी, मतलब हाई बीम से लो बीम में वो लोग आते ही नहीं है। एंड उसका जो लाइट है हाई बीम का लाइट, वो आइस के ऊपर डायरेक्टली जब भी पड़ता है बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होता है देखने में। आप कंटिन्यूसली मान लो राइड कर, मान लो आप बाइक स्कूटर या फिर मान लो बाईसाइकिल ही राइड कर रहे हो तो वो टाइम पे दोस्तों बहुत ज़्यादा दिक्कत होता है। सो वो जो चीज़ है वो ज़्यादा अच्छे से प्रिवेंट कर पाता है ये नाइट राइडर वाला जो ग्लास है, ये Intellilens के तरफ से जो नाइट राइडर ग्लास है ये ज़्यादा अच्छे से काम करता है। बाकी सारे पॉइंट्स में Fastrack आगे निकल जाता है, बट ये जो रीज़न है जो सबसे ज़्यादा जो वाइटल पॉइंट है इसमें Intellilens बहुत बेहतर काम करता है दोस्तों। दोस्तों मैंने दोनों ग्लासेस को चार पाँच दिन तक अलग अलग यूज़ करके देखा है। सो ये जो पॉइंट है इस पॉइंट में Intellilens डेफिनेटली बेटर काम करता है। सो सामने की तरफ से जो हाई बीम का लाइट आता है इसमें मतलब बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा कम कर देता है, जो तकलीफ़ नहीं होता है पहले चलाने में जो तकलीफ़ होता था। बट दोस्तों ये जो Fastrack का ग्लास है इसमें भी कम करता है, लेकिन वो बहुत नेग्लिजेबल है। मतलब इस ग्लास के हिसाब से तो मतलब बहुत मतलब उतना कर नहीं पाता है, उतना एफिशिएंट आ, मतलब इसके आसपास भी Fastrack का ग्लास नहीं है। सक्सेसफुल तो Intellilens का जो ग्लास है वही मतलब बहुत बहुत बेटर परफॉर्म करता है Fastrack से। दोस्तों Intellilens की तरफ से ये जो ग्लास है ये लाइट के एक्सपोजर को कम करता है और ये इसको टेस्ट करने के लिए सबसे पहले आपका बाइक या फिर स्कूटर का लाइट मतलब जो हेडलाइट है उसको ऑन कर दीजिए। अगर आपके पास एक, एक बाईसाइकिल भी हो और उसके पास उसके सामने भी लाइट लगा हो टॉर्च जैसा, तो उसको भी ऑन कर दो। उसके बाद इसको पहन के देखो, आपको लगेगा कि मतलब जो लाइट है थोड़ा सा उसका एक्सपोजर आपको डेफिनेटली कम मतलब आ, फील होगा। वो चीज़ मतलब इसमें और मतलब इसमें भी एक्सपोजर तो कम करता है लेकिन इसमें विजिबिलिटी थोड़ा बढ़ा देता है जो कि इसमें नहीं होता है। बट ये मेन जो सामने का हाई बीम है उसको प्रिवेंट करता है। तो दोनों अलग अलग हिसाब से बेटर है। सारे जो पॉइंट्स है उसमें Fastrack आगे निकल जाता है, बट जो मेन पॉइंट है उसमें नाइट राइडर आगे निकल जाता है। दोस्तों इसको मैंने Fastrack के वेबसाइट से ख़रीदा है तो ज़्यादा कुछ रिव्यू में मतलब नहीं देखा था। एंड इसके बारे में मैंने पॉजिटिव Intellilens का जो ये जो ग्लास है इसके बारे में मैंने पॉजिटिव रिव्यूज़ भी देखे, नेगेटिव रिव्यूज़ भी देखे, फिर भी मैंने इसको परचेस किया। सो, दोनों को दोनों का जो रीज़न है अलग अलग रीज़न है। आ, इसको मैंने दो दिन पहन के थोड़ा सा मुझे हल्का सा ऐसा स्ट्रेन लग रहा था आइस में। दोस्तों Intellilens में मुझको पहले दिन स्ट्रेन हुआ, इसको जब तक पहना था तब तक स्ट्रेन नहीं हुआ, जब भी मैं इसको ओपन किया तभी थोड़ा स्ट्रेन हुआ। सेकेंड दिन भी स्ट्रेन हुआ लेकिन वो बहुत कम था, आ, तभी मैंने Fastrack मंगा लिया। बट जो लास्ट पॉइंट है मैंने देखा कि उसमें तो वही काम कर रहा है एंड मेरा दूसरे दिन से मतलब तीसरे दिन से मेरा जो स्ट्रेन था वो भी गायब हो गया है। एंड बीच में मैंने ऐसा हो गया तीन दिन में इसको पहना भी नहीं है। सो एक गैप के बाद मैंने इसको पहना अराउंड एक घंटे तक, लेकिन मेरा कोई स्ट्रेन नहीं हुआ, कोई स्ट्रेन मुझे फील नहीं हुआ। सो एक बार आप हैबिचुएटेड हो जाओगे तो जो स्ट्रेन वाला पार्ट है वो भी गायब हो जाएगा। दोस्तों ये दोनों नाइट विजन ग्लास के बारे में सारे जो पॉजिटिव और नेगेटिव पॉइंट है मैंने आपको बता दिया है, जो मैं ऑब्जर्व किया है। अभी आपको डिसाइड करना है। आ, बाकी सारे पॉइंट में तो ये Fastrack का जो नाइट विजन ग्लास है ये जीत जाता है, लेकिन एंड का जो पॉइंट है, जो मेन पॉइंट है वो Intellilens जीत लेता है। सो आपके ऊपर है अभी दोनों जो ग्लासेस है उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाए। आप चाहे तो उस Best buy Links पे क्लिक करके सबसे अच्छे प्राइस में इन दोनों में से कोई एक को परचेस कर सकते हैं। Thank you guys for watching this video. मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय। और हाँ, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी नहीं भूलेगा क्योंकि बहुत सारे नए वीडियोस आने वाले हैं।